हेलो स्टूडेंट्स, मैं Dr.Gajendra Purohit और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल जहां पर मैं वीडियोस अपलोड करता हूं फॉर इंजीनियरिंग मैथमेटिक्स बीएससी स्टूडेंट। मैंने real analysis पे काफ़ी अच्छे वीडियोस अपलोड किए हैं, या जो आई टेब है यहाँ पे जाके मेरे वीडियोस आप देख सकते हैं। स्टूडेंट आज मैं आपके सामने पढ़ाने वाला हूँ Uniform Convergence, जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है। स्टूडेंट इससे पहले आपको थोड़ा सा सीक्वेंस की कन्वर्जेंस के बारे में आइडिया होना ज़रूरी है, तो वो भी एक बार आप आई टेब पे जाके देख लीजिए ताकि आपको ये वीडियो बहुत अच्छा समझ में आए। और स्टूडेंट Uniform Convergence में होता क्या है, जब भी हमारे पास यहाँ पे कोई फंक्शन होता है, उस फंक्शन की जो सीक्वेंस होती है अगर वो कन्वर्जेंट है हर पॉइंट पे, तो वो जो सीक्वेंस होती है वो यूनिफॉर्मली कन्वर्जेंट होती है फंक्शन की। तो यहाँ पे जो सीक्वेंस की बात करते हैं वो फंक्शन की सीक्वेंस की बात करते हैं, राइट। तो अभी मैं आपके सामने थोड़ा सा इंट्रोडक्शन देता हूँ, इससे आपको समझ में आएगा। Uniformly convergent the sequence of function, हमारे पास जैसे कि एक एग्जांपल देता हूं, उसके मतलब एक थोड़ा कंसेप्ट समझाता हूं, उसके बाद एग्जांपल देता हूं, उससे आपको समझ में आएगा। Let D be the subset of real number R for each n belongs to N. Let fn d to R be the function, then sequence fnx is a sequence of a function on D to R where x belongs to D. होता क्या है मैं आपको थोड़ा समझाना चाहता हूँ, राइट। एक एग्जांपल लेते हैं। मान लीजिए मैंने यहाँ पे लिया fx is equal to x power n, एक सीक्वेंस ली, राइट, है ना, जहां पर आपको दे रखा कि x belongs to 0 to 1, right. ये आपके पास ओपन इंटरवल दे रखा है 0 टू 1, क्लियर है। अब 0 टू 1 के बीच में कोई भी वैल्यू ले, है ना। मान लीजिए मैंने 0 टू 1 के बीच में लिया 1.1/2 लिया, फिर 1/3 लिया, फिर 1/4 लिया, फिर 1/5 लिया, तो हमारे पास अलग अलग सीक्वेंस आएगी। मान लीजिए एफ वन एक्स ले लिया, राइट, तो ये 1/2 पावर एन आ जाएगी, है ना। फिर मैंने एफ टू ले लिया एक्स, राइट, तो ये आएगी 1/3 पावर एन आ जाएगा, राइट। तो अलग अलग वैल्यू आती जाएगी हमारे पास, अलग अलग हमारे पास सीक्वेंस मिलती जाएगी, राइट। ये एक सीक्वेंस बन गई, ये तो हमारे पास एन की वैल्यू हम यहाँ पे रखते, मतलब हमारे पास ये हमने एक्स की वैल्यू 0 टू 1 के बीच में, ये और भी वैल्यूज हो सकती है, one, one by two point, uh, two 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 भी हो सकती है, कुछ भी हो सकता है, लाइक कोई भी रियल नंबर हो सकता है, राइट। तो हमारे पास इस टाइप से बहुत सारी अलग अलग सीक्वेंस आएगी, राइट, है ना। तो ये जो होती है ये फंक्शन, अब ये एक सीक्वेंस है, ये एक सीक्वेंस है, ये एक सीक्वेंस। अब यहाँ पे नेचुरल नंबर 1 2 3 रखेंगे तो हमारे पास एक सीक्वेंस बनती जाएगी, 1/2, 1/2 स्क्वायर, 1/2 क्यूब, 1/2, पावर 3, इस टाइप से हमारे पास एक सीक्वेंस बनती जाएगी, राइट। ये एन की वैल्यू 1 2 3 नेचुरल नंबर रखने पर एक सीक्वेंस बनेगी, एक सीक्वेंस बनेगी। तो ये क्या होगी हमारी, ये फंक्शन है, इस फंक्शन पे एक्स की वैल्यू, ये डोमेन है हमारा, इस डोमेन में वैल्यू पुट करने पर नेचुरल, फिर हम नेचुरल, देखो ये हमारा डोमेन डी है ना, और यहाँ पे नेचुरल नंबर हमारे पास जो होगा वो वैल्यू पुट करने पर हमारे पास अलग अलग सीक्वेंस मिलती जाएगी, राइट। और वो सीक्वेंस अगर कन्वर्जेंट है हर पॉइंट पर उस डोमेन में, तो वो हमारे पास क्या होती है, यूनिफॉर्मली कन्वर्जेंट होती है, राइट। तो इसमें यहाँ पे हमारे पास एक एग्जांपल, इस एग्जांपल से और समझाने की कोशिश करता हूँ कि हमारे पास डोमेन अगर हमारे पास क्लोज इंटरवल जीरो टू वन दे रखा है and f n x is equal to n x upon one plus n x where x belongs to D, तो यहाँ पे जो सीक्वेंस होती है वो कैसे होगी। तो सबसे पहले जैसे मैं बात करता हूँ यहाँ पे जीरो पे तो ये जीरो हो जाएगा, जब मैं वन रखूंगा तो n upon one plus n, जब मैं वन बाई टू रखूंगा तो n by two upon one plus n by two, three रखेंगे तो n by three upon one plus, तो अलग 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 हमारे पास यहाँ पे सीक्वेंस मिलती जाएगी, राइट। फिर ये सीक्वेंस मिली, अब ये सीक्वेंस हम चेकिंग चेक करेंगे कि जैसे एन है यहाँ पे तो ये कन्वर्जेंट है कि नहीं, ये कन्वर्जेंट है कि नहीं, तो हर जो एक्स के लिए हमारे पास ये सीक्वेंस क्या होनी चाहिए, कन्वर्जेंट होनी चाहिए। अगर ऐसा होता है तो हमारे पास यूनिफॉर्मली कन्वर्जेंट होता है। खैर अभी तो मैं आपके सामने बता रहा हूँ कि सीक्वेंस किस टाइप की होती है, राइट। फिर हम बात करेंगे इसकी कन्वर्जेंस को चेक करने के लिए, तो यहाँ पे हमारे पास एम एन टेस्ट होता है, है ना, तो वो मैं आपको बताऊंगा कि एम एन टेस्ट क्या होता है। तो स्टूडेंट यहाँ पे एक, एक और एग्जांपल लेता हूँ, जैसे f n x is equal to x power n between minus one to one दे रखा है, राइट। अब माइनस वन टू वन हमारे पास डोमेन दे रखा है, इस डोमेन में जब एक्स is equal to one रखेंगे तो वन आएगा, बाकी और भी कोई वैल्यू जैसे जीरो रखेंगे तो जीरो आएगा, है ना। माइनस वन रखेंगे तो हमारे पास एफ एन माइनस वन जो होगा वो माइनस वन पावर एन आएगा। तो मैक्सिमम पॉइंट पे हमारे पास यहाँ वैल्यू आ रही है, पर हम देख रहे हैं माइनस वन पावर एन पे हमारे पास ये क्या हो रहा है, कन्वर्जेंट नहीं हो रहा, राइट। तो आपको देखना पड़ेगा कि किन किन पॉइंट पर वो कन्वर्जेंट है और किन किन पॉइंट पर वो कन्वर्जेंट नहीं है, राइट। अगर सभी पॉइंट पे कन्वर्जेंट है तो फिर ठीक है, अगर आ, कहीं पर्टिकुलर पॉइंट पे कन्वर्जेंट नहीं है तो फिर वो यूनिफॉर्मली कन्वर्जेंट तो होगा नहीं, राइट। तो वो मैं आपको आगे बताऊंगा, राइट। सो कंक्लूजन ये कि आ, कोई भी जो डोमेन हमारे पास होता है उस डोमेन में पर्टिकुलर पॉइंट पर कन्वर्जेंट हो भी सकता है, कुछ पर्टिकुलर पॉइंट पर कन्वर्जेंट नहीं भी हो सकता है। तो इट्स डिपेंड्स कि हमारे पास आ, क्या दे रखा है डोमेन, और उस डोमेन पे जो हमारे पास फंक्शन की जो सीक्वेंस होती है वो कन्वर्जेंट हो भी सकती है और वो कन्वर्जेंट नहीं भी हो सकती है, राइट। तो डिपेंड करेगा कि हमारे पास डोमेन क्या और फंक्शन किस टाइप का दे रखा है, राइट। अब यहाँ पे कंसेप्ट होता है, this this concept is known as a pointwise limit, और Pointwise Limit बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये जब भी हम यहाँ पे यूनिफॉर्मली कन्वर्जेंट के लिए एम एन टेस्ट लगाते हैं तो वहाँ पे Pointwise Limit का बहुत बड़ा रोल होता है। तो वो मैं आपको बताऊंगा कैसे निकालते हैं हम। तो इसमें यहाँ पे D belong D subset of R for all for each natural number n belongs to N, f n x is sequence of function, then f x is called a pointwise limit of f if f x is a limit of f n x zero at x each x zero belongs to D. इसका मतलब ये होता है यहाँ पे कि लिमिट, मैं आपको न्यू समझा दूं, limit n tends to infinitive f n x जो होता है हमारे पास, है ना, उसकी वैल्यू हमारे पास कितनी होती है, एफ एक्स होती है, राइट, है ना। कुल मिला के डोमेन के हर पॉइंट पर n tends to infinity रखे तो वो हमारे पास क्या आता है, एफ एक्स आता है, राइट, है ना। तो जैसे एग्जांपल देखिए, एफ एन एक्स हमारे पास एक्स पावर एन दे रखा है और हमारे पास जो डोमेन है वो जीरो टू वन है, राइट। तो हम देखेंगे यहाँ पे कि एक्स is equal to one पे इसकी जो वैल्यू होगी वो वन आएगी, राइट। अब वन से थोड़ा सा छोटा ले, राइट, है ना। अगर मैं आपसे बोलूँ कि क्लोज इंटरवल जीरो से ओपन इंटरवल वन ले, राइट, तो जीरो से वन में अगर आप कोई भी वैल्यू यहाँ रखेंगे इस एफ एक्स की, है ना, इस एफ एक्स की जीरो पे तो जीरो ही होगा, है ना, बाकी कोई भी वैल्यू रखेंगे तो हम जानते हैं, मान लीजिए आपने वन बाई टू रख दिया, राइट, तो हमारे पास जो f n one by two आएगा है ना, तो ये हम जानते हैं कि एन टेंड्स टू इन्फिनिटी पे ये जो वन बाई टू होगा ये क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा, राइट, है ना। तो जीरो से close interval, sorry zero close interval zero से ओपन इंटरवल वन के बीच में कोई भी वैल्यू लेंगे हम तो एन टेंड्स टू इन्फिनिटी पे उसकी जो वैल्यू हो जाएगी वो क्या हो जाएगी, जीरो हो जाएगी, राइट। तो ये हमारे पास क्या होती है, इसकी Pointwise Limit होती है, राइट, है ना। तो अभी मैं आपको और बताऊंगा, जब मैं आगे आपको एग्जांपल लूंगा तब वहां पे कि Pointwise Limit हम और किस तरह से निकाल सकते हैं, राइट। जैसे ये क्वेश्चन अगर हमारे पास, और हमारे पास जैसे एफ एन एक्स, अगर हमारे पास एफ एन एक्स ऐसा दे रखा है एक्स पावर एन, और डोमेन हमारे पास यहाँ दे रखा है ओपन इंटरवल, राइट, है ना, जीरो टू वन, राइट। तो जब ओपन इंटरवल जीरो टू वन दे रखा है तो आप यहाँ पे जीरो टू वन में कोई भी वैल्यू रखेंगे तो इस एफ एन एक्स की जो वैल्यू होगी, है ना, मतलब इसका f n x at limit n tends to infinity पे हर पॉइंट पर इसकी वैल्यू क्या होगी हमारे पास, जीरो होगी, और वो हमारे पास किसके बराबर होगा, एफ एक्स के बराबर होगा। तो ये इसकी Pointwise Limit होगी, राइट, है ना। तो ये थोड़ा समझने की जरूरत है जो मैं आपको आगे और भी समझाने वाला हूँ, राइट। एक और एग्जांपल लेते हैं, f n x is equal to tan inverse x n x, है ना, where x belongs to zero to one, right. तो हम जानते हैं कि जैसे हम यहाँ पे जीरो रखेंगे, राइट, तो टेन इनवर्स जीरो हमारे पास क्या होता है, जीरो होता है। पर जैसे जीरो से बड़ी कोई वैल्यू ले, है ना, ओपन इंटरवल जीरो से वन लेता हूँ, मान लीजिए कोई भी वैल्यू ले ना, ये क्लोज इंटरवल है, right, this is close interval, right. कोई भी मान लीजिए अल्फा रख दिया आपने, तो ये क्या आएगा, टेन इनवर्स एन अल्फा आ जाएगा, राइट। और हम जानते हैं कि limit n tends to infinity पे ये हमारे पास क्या हो जाता है, टेन इनवर्स इन्फिनिटी हो जाता है, और टेन इनवर्स इन्फिनिटी की वैल्यू क्या होती है, पाई बाई टू होती है। मतलब जीरो को छोड़ के बाकी सभी पॉइंट पर ये एन टेंड्स टू इन्फिनिटी पे टेन इनवर्स इन्फिनिटी हो जाएगा, और वो हमारे पास क्या हो जाएगा स्टूडेंट, पाई बाई टू हो जाएगा। तो कहने का मतलब ये हुआ कि x is equal to zero पे तो ये जीरो हो रहा है, और जीरो के अलावा वन से बढ़ पे वन तक ये वैल्यू क्या आ रहा है, पाई बाई टू आ रहा है। और मैं आपको बताना चाहता हूँ कि जब मैं यूनिफॉर्मली कन्वर्जेंट बताऊंगा तब वहां पे ये कंसेप्ट बहुत इंपॉर्टेंट वाला होने वाला है, राइट। अगर ये जो Pointwise Limit है, अगर ये कंटिन्यूस है, मान लीजिए जैसे जीरो पे देख रहे हो तो जीरो पे कंटिन्यूस नहीं, जीरो पे इसकी वैल्यू जीरो आ रही है और यहाँ पे जीरो पे इसकी वैल्यू क्या आ रही है, पाई बाई टू आ रही है। इसकी जो लेफ्ट हैंड लिमिट और राइट हैंड लिमिट जो है हमारे पास, मतलब left hand limit right hand limit तो पाई बाई टू आ रहा है, राइट, पर बराबर पे पॉइंट पे इसकी वैल्यू क्या आ रही है, जीरो आ रही है, राइट। तो हम ये कह सकते हैं कि जो फंक्शन है ये यूनिफॉर्मली कन्वर्जेंट नहीं होगा क्योंकि इसकी जो Pointwise Limit है वो कंटिन्यूस नहीं, राइट। तो ये मैं आपको आगे समझाने वाला एक थ्योरम है, इसका प्रूफ भी बताऊंगा मैं कि अगर कोई भी फंक्शन यूनिफॉर्मली कन्वर्जेंट है तो उसकी Pointwise Limit का कंटिन्यूस होना जरूरी है। अगर Pointwise Limit कंटिन्यूस नहीं है तो वहां पे वो यूनिफॉर्मली कन्वर्जेंट नहीं होगा, राइट। अब बात करते हैं Pointwise Convergence. तो जैसे Pointwise Limit है, अब Pointwise Convergence की बात करते हैं कि हर पॉइंट पर वो जो सीक्वेंस बनती है फंक्शन के वो क्या होने चाहिए, कन्वर्जेंट होने चाहिए। अगर कन्वर्जेंट है तो वो Pointwise Convergent होगा, है ना। Let d belongs d subset of R, for each n belongs to N, the sequence f n x is said to be pointwise convergent on D if for each x zero belongs to D the sequence f n x zero converges, है ना। हर पॉइंट पर, लाइक डोमेन के हर पॉइंट पर जो सीक्वेंस होती है फंक्शन की ये क्या होनी चाहिए, कन्वर्जेंट होनी चाहिए। तो उस वाले केस में ये क्या होता है हमारे पास, Pointwise Convergent होता है। फॉर एग्जांपल uh, हमारे पास डोमेन दे रखा माइनस वन टू वन और एफ एन एक्स दे रखा x X is x power n, है ना, तो हम जानते हैं कि x is equal to minus one पर इसकी जो वैल्यू होती है वो माइनस वन पावर एन होती है, तो यहाँ पे ये कन्वर्जेंट नहीं होता क्योंकि हमारे पास दो लिमिट मिल जाती है, एक वन मिल जाती है और एक माइनस वन मिल जाती है, राइट। सो ये जो होगा f n x, x is equal to x power n is not pointwise convergent between minus one to one. पर हाँ, अगर ये माइनस वन टू वन की जगह अगर बाई चांस ये जीरो टू वन होता, राइट, तो यहाँ पे अब आप बोलोगे सर जीरो टू वन है, तो जीरो टू वन में अब आप बोलोगे कि जीरो पे तो सर इसकी वैल्यू जीरो पे जाएगी, है ना, देन वन पे सर ये वन पे जाएगा और जीरो से वन पे इसकी वैल्यू कहाँ जाएगी, जीरो पे जाएगी, राइट। पर ये किसी न किसी पॉइंट पर कन्वर्ज जरूर करेगा, है ना, ऐसा कभी नहीं होगा कि ये कन्वर्ज नहीं करेगा, राइट। जरूरी नहीं कि हमारे पास, जैसे मैं आपके बात बोलूँ कि इसकी जो Pointwise Limit है, है ना, Pointwise Limit मैंने आपको अभी बताया था कि जब x is equal to one आता है तब इसकी वैल्यू वन आती है यहाँ पे, और जब x बिलोंग्स टू यहाँ पे close interval zero to open interval one रखते हैं तब इसकी वैल्यू जीरो आती है, राइट। तो यहाँ पे ये अलग अलग आ रहा है, right, x is equal to one पे इसकी वन आ रहा है और जीरो और वन के बीच में इसकी वैल्यू जीरो आ रही है, पर ये कन्वर्ज कर रहा है, राइट, ये पॉइंट वाइज पॉइंट वाइज किसी न किसी पॉइंट पर कन्वर्ज कर रहा है, राइट, तो ये पॉइंट वाइज कन्वर्जेंट है। हाँ, पर ये जो Pointwise Limit है ये कंटिन्यूअस नहीं है, है ना, तो हम ये कहेंगे कि पॉइंट वाइज कन्वर्ज तो कर रहा है बट ये यूनिफॉर्मली कन्वर्जन नहीं होगा। इसका कंसेप्ट मैं अगले वाले वीडियो में समझाने वाला हूं, क्योंकि जस्ट मैंने एक इंट्रोडक्शन दिया है ताकि मैं वहां जब बताऊं बताऊं ना तो आपको ये समझ में आना चाहिए कि सर ने वहां बता रखा है कि जब भी हमारे पास Pointwise Limit है, अगर Pointwise Limit कंटिन्यूअस होती है, देखो वन पे कंटिन्यूअस नहीं है, राइट, कंटिन्यूअस होती है तो यूनिफॉर्मली कन्वर्जेंट होता है। तो इस टाइप का जो फंक्शन होगा f x f n x is equal to x power n between minus like zero to one, close interval zero to one, वहाँ पे ये, ये इसका जो Pointwise Limit है वो कंटिन्यूस नहीं है, दैट्स वाई वो यूनिफॉर्मली कन्वर्जेंट नहीं होगा, मैं आपको बताऊंगा बाद में। पर यहाँ पे जो समझाना चाह रहा था कि पॉइंट वाइज कन्वर्ज का मतलब ये होता है कि हर पॉइंट पर जो सीक्वेंस है वो किसी न किसी पॉइंट पर क्या करनी चाहिए, कन्वर्ज करनी चाहिए, राइट। जरूर नहीं कि एक ही पॉइंट पर कन्वर्ज करे, हो सकता है अलग अलग पॉइंट पर भी कन्वर्ज कर सकती है, राइट। तो वो हमारे पास क्या होता है, पॉइंट वाइज कन्वर्जेंट होता है, right. So this is the concept. एक और एग्जांपल लेते हैं कि अगर हमारे पास डोमेन दे रखा x belongs to R where x is greater than equal to zero, right, है ना, मतलब जीरो टू इन्फाइनाइट जा रहा है, है ना। Then pointwise limit of n upon x plus n, तो इसमें जब हम यहाँ पे x की वैल्यू जीरो रखेंगे तब ये n से n कैंसिल होकर वन आ जाएगा, है ना। पर जब x की वैल्यू जीरो नहीं होगी तो उस वाले केस में हम जब इसकी n कॉमन निकालेंगे, आप जस्ट बात करेंगे लिमिट, ध्यान दीजिए इधर, है ना, हमारे पास क्या आएगा student, limit n tends to infinity n upon x plus n लेंगे यहाँ पे, तो सुनिए क्या होगा, limit n tends to infinity, मतलब जब ये जब ये हमारे पास x जीरो नहीं है, नॉन जीरो है तब की बात करेंगे, तो सुनिए यहाँ पे n कॉमन लेते हैं हम लोग यहाँ पे वन, और यहाँ पे भी हम n कॉमन लेंगे तो सुनिए आएगा x by n plus one, और n टेंड्स टू इन्फिनिटी में जीरो हो जाएगा, ये से कैंसिल होगा, तो यहाँ से इसकी वैल्यू क्या आएगी, वन आएगी, राइट। तो हम देख रहे हैं यहाँ पे कि इसकी जो वैल्यू आएगी, ध्यान दीजिए आप, जब हमारे पास x की वैल्यू जीरो है तब हमारे पास इसकी वैल्यू कितनी आ रही है, वन आ रही है, और जब x की वैल्यू यहाँ पे open interval zero to infinity जा रहा है, है ना, तब हमारे पास इसकी वैल्यू जो आ रही है वो कितनी आ रही है, हमारे पास यहाँ पे भी क्या आ रही है, वन ही आ रही है ना, यहाँ पे भी वन आ रही है और यहाँ पे भी वन आ रही है, मतलब ये हमारे पास जो एफ एन एक्स आ रहा है ना, वो क्या आ रहा है, पॉइंट वाइज कन्वर्जेंट हो रहा है और ये कंटिन्यूस भी आ ही रहा है, क्लियर। तो इस तरह से यहाँ पे हम इसको पता कर सकते हैं, राइट। तो स्टूडेंट जो मैंने आपको समझाया अभी कि यूनिफॉर्मली कन्वर्जेंट को समझने से पहले हमें सबसे पहले ये पता पड़ा, करना पड़ेगा कि फंक्शन की सीक्वेंस क्या होती है, देन उसके बाद Pointwise Limit क्या होती है, फिर पॉइंटवाइज कन्वर्जेंट क्या होता है, ये मैंने आपको बताया। और नेक्स्ट जो आने वाले वीडियो में बताने वाला हूँ कि जो एम एन टेस्ट होता है उसको हम कैसे अप्लाई करते हैं और कैसे हम ये पता करते हैं कि जो फंक्शन है वो यूनिफॉर्मली कन्वर्जेंट है या नहीं है। उसके बाद फिर मैं एम एन टेस्ट का जो प्रूफ है वो लेके आने वाला हूँ। उसके बाद एक और थ्योरम है, दैट इज़ कोई भी फंक्शन अगर यूनिफॉर्मली कन्वर्जेंट है तो उसकी जो Pointwise Limit होती है वो हमेशा कंटिन्यूस होती है। तो ये दो तीन जो थ्योरम्स है जिस जो एग्जाम में हमेशा पूछी जाती है वो मैं कराने वाला हूँ, तो बने रहिए मेरे साथ। और लास्ट में मेरे जो वीडियोस है ये आप देख सकते हैं, सुनिए मेरी ShortTrick की वीडियोस है जो मैं नए वाले चैनल पे अपलोड कर रहा हूँ, और ये मेरा real analysis का प्लेलिस्ट है जहाँ पे मेरे काफ़ी सारे real analysis की वीडियोस अपलोडेड है। ये दोनों मेरे चैनल है, सुनिए मेरा नया चैनल है और ये मेरा पुराना चैनल जहाँ पर मैं आप वीडियोस अपलोड कर रहा हूँ। So thank you so much for watching me. Like करिए, शेयर करिए और चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिए और बने रहिए मेरे साथ। Thank you, bye bye.